जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि के बारे में। 2020 में आपको क्या करना चाहिए जिससे आपको सफलता मिल सके। दोस्तों, मिथुन राशि जो है वो राशि चक्र की तीसरी राशि है और इसका प्रतीक है आलिंगनबद्ध स्त्री और पुरुष की छवि, साथ ही मिथुन के राशि स्वामी बुध हैं। मृगशिरा नक्षत्र के तीसरे चरण के मालिक मंगल और शुक्र हैं। मंगल शुक्र का प्रतीक है और शुक्र को माया का प्रतीक माना जाता है। इस राशि के जातकों के अंदर माया यानी कि मुद्रा, गहने इत्यादि के प्रति भावना पाई जाती है। इस राशि के जातक दाम्पत्य जीवन में हमेशा शक्ति बनकर प्रस्तुत होते हैं। मंगल और शुक्र के साथ साथ होने की वजह से इस राशि वालों में स्त्रियों को रोग को बहुत ही आसानी से परख लेने की अद्भुत क्षमता होती है। इस राशि के लोग मंगल की वजह से अपने वचनों के पक्के होते हैं और साथ ही बहुत ही जिज्ञासु और खोजी दिमाग के कारण इस राशि के लोग अन्वेषण में भी सफल रहते हैं। पत्रकार, लेखक, मीडिया कर्मी और भाषाओं के जानकार, फिर योजनाकार भी बनते हैं ये लोग। इस राशि के जो जातक होते हैं उनका झुकाव घरेलू साज सज्जा में ज़्यादा होता है। जातकों को वाहन की अच्छी जानकारी होती है। इसी वजह से नए नए वाहनों और सुख के साधनों के प्रति इनका आकर्षण ज़्यादा रहता है। इनके कुंडली में गुरु और राहु के आसपास होने की वजह से ईश्वरीय ताकत के स्वामी भी ये होते हैं। दोस्तों, इन जातकों में ब्रह्मांड के बारे में जानने की शक्ति जन्मजात होती है और इसी वजह से अगर ये वायुयान या सैटेलाइट के निर्माण के क्षेत्र में जाते हैं तो सफलता उनके कदम चूमती है। इतना ही नहीं, इन जातकों के अंदर शिक्षा और शक्ति उत्पादित होती है और इसका कारण राहु शनि का एक साथ होना है। दोस्तों, मिथुन राशि वालों के लिए साल 2020 में आप बेहतरी के लिए क्या उपाय कर सकते हैं, सफलता प्राप्ति के लिए क्या उपाय कर सकते हैं, इस वीडियो में हम जानेंगे। ऐसी ही 10 बातें आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। आइए जानते हैं कि आपको कौन से वो 10 काम करने हैं 2020 में जिससे आप अपने आने वाले समय को और बेहतर बना सकें। कौन से वो उपाय आपको करने हैं 2020 में ताकि आपको सफलता मिल सके। दोस्तों, इनमें नंबर एक है मछलियों को आटे की गोलियां आप खिलाएं। आटे की गोलियां बनाकर, छोटी-छोटी गोलियां बनाकर आप मछलियों को किसी नदी में जाकर, तालाब में जाकर मछलियों को वो गोलियां खिलाएं। नंबर दो है कन्याओं को भोजन कराएं। दोस्तों, इसका कोई सुनिश्चित कोई दिन नहीं है। आप जिस दिन भी फ्री हो या जिस दिन भी आपके ऑफिस की छुट्टी होती हो, आप उस दिन कन्याओं को भोजन ज़रूर खिलाएं। नंबर तीन, अपनी वाणी पर संयम रखें, किसी को ठेस ना पहुंचाएं, किसी को भी कटु वचन बोलकर ठेस ना पहुंचाएं। नंबर चार, शत्रुओं से परेशान हैं तो माँ दुर्गा की उपासना करें। ये उपासना आपको रोज़ाना करनी है।
नंबर पाँच, सहकर्मियों और भाइयों से अपने अच्छे संबंध बनाकर रखें। नंबर छः, अविवाहित जो जातक हैं उनके लिए अच्छी खबर आ सकती है और अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो अपना किया हुआ वादा पूरी करने की कोशिश आप करें, अपने वादे से मुकरें नहीं। नंबर सात, सफाई कर्मचारियों को झाड़ू और सिक्का दान करें और उनके साथ बहुत ही विनम्रता से पेश आएं। नंबर आठ, सतर्क रहें, पूंजी बचा कर रखें। 9 से 30 अगस्त और 18 अक्टूबर से 2 नवंबर 2020 तक कोई व्यवसायिक कार्य बिल्कुल ना करें, कोई नया व्यवसाय शुरू ना करें, कहीं पर इन्वेस्ट ना करें। ध्यान रखें, 9 से 30 अगस्त और 18 अक्टूबर से 2 नवंबर 2020 तक इनमें आपको व्यवसाय संबंधी कार्यों को करने से बचना है। नंबर नौ, सूर्यास्त के बाद शनि चालीसा का पाठ जरूर करें। प्रत्येक शनिवार को सूर्य अस्त होने से पहले आपको शनि चालीसा का पाठ करना है, प्रत्येक शनिवार। नंबर दस, दोस्तों जब भी आप काम पर निकलें तो अपने माता-पिता का आशीर्वाद ज़रूर लेकर जाएं, उनके पैर छू कर जाएं। अगर वीडियो में बताए गए आप ये 10 कामों को साल 2020 में फॉलो करते हैं तो आपको निश्चित ही रूप से सफलता मिलेगी। इसी शुभकामना के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।